When the world puts you in trouble, Shiva rescues you. Hello everyone, my name is Vikram Sharma and I welcome you all to my YouTube channel. आज जो हम डिस्कशन का टॉपिक लेके आए हैं बहुत ही अच्छा टॉपिक है, श्री Mahavtaar Babaji. एक हम इन्हें भगवान भी कह सकते हैं, एक बाबा भी हैं, हमारे गुरु भी हैं, कुछ भी आप इन्हें कह सकते हैं, बट इनकी जो प्रसिद्धि है सिर्फ इंडिया में ही नहीं दुनिया में है, यूके यूएस तक लोग इन्हें फॉलो करते हैं। आज भी ये उतनी ही उम्र के दिखते हैं जितनी उम्र इनकी ढाई हजार साल पहले थी। तो आइए इनके बारे में जानते हैं। आप लेक्चर को स्किप मत कीजिएगा, आपको बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन इसके बारे में पता चलेगी। और अगर आपको इनके बारे में और अच्छे से जानना है तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारा दूसरा वीडियो भी जरूर देखिएगा, which is on the Shangrila घाटी, जिसमें मैंने Mahavtaar Babaji के बारे में बताया है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग अ मिनट हम श्री Mahavtaar Babaji के बारे में जानते हैं। देखिए आज भी वो ऐसे ही दिखते हैं जैसा कि हम इमेजेस में देख रहे हैं। कहते हैं कि इनकी एज 20 से 25 साल है, कुछ कोई 25 बोलता है, कोई 20 बोलता है। तो देखिए मैंने आपको जैसे पहले भी बताया है कि मैं जो भी इंफॉर्मेशन आपके लिए लाता हूं वो कोई ऐसा नहीं है कि मैंने 4 5 10 यूट्यूब के वीडियोस देखे या फिर इंटरनेट देखा, गूगल करा, इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया और आपको थमा दिया। नहीं, I read the book, I generate authentic content, a credible content from a credible source, फिर मैं आपको वो प्रोवाइड करता हूं। बाकी आप और जगह भी पढ़िए, और जगह भी समझिए, बट हमेशा याद रखिएगा जो जितना अच्छा कंटेंट हमें बुक में मिलता है, जो टेक्स्ट बुक्स में मिलता है, जो भी हमारी बुक्स है इनको हम पढ़ते हैं, उससे अच्छा कंटेंट हमें कहीं नहीं मिल सकता। तो वही कंटेंट मैं आपको डिलीवर करने की कोशिश करता हूं। कोई आपके, अ, मुझे कोई इंफॉर्मेशन कोई छूट जाए या फिर कोई इंफॉर्मेशन अनइंटेंशनली मैं मिसप्लेस कर दूं तो उसके लिए मैं माफी चाहता हूं। चलिए हम इनके बारे में जानते हैं। कहते हैं ऐसे दिखते हैं Mahavtaar Babaji जो हमेशा क्रिया कुंडलिनी योग में रहते हैं, ये माना जाता है। और इनकी कुछ एज मानी जाती है 2000 से 2500 साल, और आज भी इनकी वही एज है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि शंग्रीला घाटी को चलाने वाले Mahavtaar Babaji ही हैं। मैं आपको दोबारा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको टाइम लगे तो आप शंग्रीला घाटी का वीडियो जरूर देखिएगा। चलिए आगे हम चलते हैं, बाबा जी के बारे में जानते हैं। तो चलिए अब हमें पहले तो उनके बचपन के बारे में जानना होगा, पूरी कहानी हम पीछे से उठा के लाएंगे और आज तक हम लेके आएंगे उसे। तो वो बॉर्न कहाँ पे हुई? Parangipettai near Chidambaram, Tamil Nadu. Religion Hinduism है। योग जो वो करते हैं क्रिया योग। योग अलग अलग टाइप से डिफाइन किया गया है। जैसे आप श्री कृष्ण भगवान को देखेंगे महाभारत में, कुरुक्षेत्र में, जब वो पार्थ को समझा रहे हैं तो वो पार्थ को समझा रहे हैं कि पार्थ तुम कर्म योगी बनो, क्योंकि श्री कृष्ण भगवान कर्म योग में ज्यादा विश्वास रखते हैं, परंतु जो MahavtaarBabaji हैं वो क्रिया योग में ज्यादा विश्वास रखते हैं। इनके दूसरे नाम भी हैं, दूसरे नाम आप याद रखिएगा, क्या क्या नाम है इनके। डेथलेस गुरु, महामुनि बाबा जी, महाराज, महायोगी, त्र्यंबक बाबा, शिवा बाबा, बाबा गरीबनाथ जी और बाबा जी। चलिए आगे इनके बारे में हम थोड़ा जानते हैं। आगे क्या है, एज इनकी मैंने आपको बताई दी है। शार्प फीचर्स हैं इनके, जैसे मैंने आपको बताया कि sharp features with the long hairs, ये आप देख सकते हैं बिल्कुल इमेज में। ओके, चलिए हम दोबारा देख लेते हैं आगे। तो which is the next, still he looks like a young boy of twenty to twenty five years, but अब वो एक टीचर हैं। अब क्वेश्चन राइज होता है कि वो टीचर कैसे हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि uh, वो uh, शंग्रीला में रहते हैं। शंग्रीला घाटी जो एक हिडन घाटी है, जो एक इनविजिबल घाटी है, जो एक मिस्टीरियस वैली है, वहां पर रहते हैं और वहीं का उनके मन के अकॉर्डिंग वो पूरी घाटी चलती है। तो उसको आपको अलग जानना होगा। चलिए अब हम उनके बचपन के बारे में जानते हैं कि बचपन में उनकी कहानी कैसे आगे बढ़ी। पहले तो हमें जानना होगा कि उनके बचपन में क्या इंसिडेंट्स हुए। उनका देखिए बचपन का नाम था विलेज में, उनको गांव में उनको बुलाते थे नागराज। अब एक बार क्या हुआ, नागराज ने क्या किया कि वो घर में थे और घर में बहुत सारे फल फ्रूट्स रखे हुए थे, तो उन्होंने काफी सारे फल खा लिए और उस समय उनकी माता घर में नहीं थी। बट जैसे ही उनकी मदर घर में आई तो उन्हें बहुत गुस्सा चढ़ गया ये देख के। कहते हैं काफी गुस्से वाले स्वभाव की थी वो। उन्हें इतना ज्यादा गुस्सा चढ़ा कि उन्होंने नागराज के मुंह के अंदर एक कपड़ा ठूस दिया, जिससे वो बिल्कुल मरते मरते बचे। हालांकि बाद में वो कपड़ा निकाल लिया गया, बट वो बिल्कुल मरने ही वाले थे, उनकी ऐसी हालत हो गई थी। तो अब उसके बाद उन्हें लाइफ का पता चला, वहीं से उनको एनलाइटनमेंट और अवेकनमेंट के पाथ पे जाने का रास्ता पता चला कि ये जिंदगी एक दिन मृत्यु पर ही जानी है, कि जन्म हुआ है तो मृत्यु भी होगी ही होगी। और मृत्यु एक ऐसी सच्चाई है जिसको कभी नहीं भुलाया जा सकता। तो अगर मृत्यु होनी ही है हमारी, तो हम जन्म क्यों ले रहे हैं? कर्म करने के लिए। कर्म योगी हमें बनना होगा, हमें भगवान से कनेक्शन एस्टेब्लिश करना होगा। आप एक तरीके से ये कह सकते हैं कि भगवान ने हमें हमारा दिमाग दिया, हमारा मन दिया, उसमें अंदर फीड किया गया एक तरीके की चीजें कि ये ये तुमने बनाना है, ये ये करना है। अब इन चीजों को अवॉइड करके तुम मेरे पास कितना आ सकते हो ये देखा जाएगा। ओके, और उसके बाद उनको लाइफ का पता चला कि जिंदगी क्या है, और इसके बाद इनकी एक अलग ही कहानी शुरू हो जाती है जो हम आगे समझते हैं। अब क्या हुआ, अब इनको किडनैप कर लिया गया इनके गांव से, माना जाता है परंगीपेटई चिदम्बरम से, और इन्हें कोलकाता में बेच दिया गया, इनको सेल कर दिया गया एज अ बॉन्डेड लेबर। बहुत पुरानी बातें हैं ना ये, ओके। तो जैसे ही इनको as a bonded labour sale किया गया, तो जिस इंसान ने इन्हें खरीदा तो वो थोड़ा दयालु इंसान था, उसने इन्हें फ्री छोड़ दिया।
अब जैसे ही इनको फ्री छोड़ा तो ये घूमने लगे आसपास। तो कहते हैं कि ये अघोरीज के पास चले गए। अघोरीज का आपको पता होगा, लॉर्ड शिवा को फॉलो करते हैं वो, थोड़ा उनका शिवा से कनेक्शन का तरीका अलग है, ओके। और फिर इन्होंने कुछ बुक्स वगैरह, थोड़े बड़े हुए बुक्स वगैरह को पढ़ना शुरू किया और अब इन्होंने अपनी आगे की लाइफ शुरू करी, जिसमें इनको, इन्होंने गुरु गोगरनाथ को अपना गुरु माना और उनके शिष्य बन गए, उनके डिसाइपल बन गए। और गुरु गोगरनाथ ने इनको एडवाइस किया कि नागराज तुम्हें अगस्त्य ऋषि की पूजा करनी चाहिए, उनके लिए तप करो और वही तुम्हें आशीर्वाद देंगे और तभी तुम्हारी आगे की लाइफ बढ़ पाएगी। और इन्होंने क्रिया कुंडलिनी योग स्टार्ट किया और बिल्कुल यही हुआ कि इनको अगस्त्य ऋषि ने दर्शन भी दिए और उसके पश्चात इनकी, इनको एनलाइटनमेंट भी मिला, इन, ये अवेकन हुए लाइफ में और उसके बाद इन्होंने आगे की लाइफ को स्टार्ट किया। बट हमें आगे की कहानी भी समझनी होगी। अब मेन कहानी आती है MahavtaarBabaji उसके बाद कहाँ गए और उन्होंने किसको दर्शन दिए। देखिए कहते हैं कि समय समय पर आप काफी सारे, मैं तो आपको, क्योंकि ये भगवान का वीडियो है, मैं कभी नहीं कहता आपको जहाँ इंफॉर्मेशन मिले आप देखिए, पढ़िए, सबका वीडियो देखिए, ठीक है ना, क्योंकि भगवान तो सबके हैं, तो आप जितना इंफॉर्मेशन सुन सकते हैं, देख सकते हैं, उतना कलेक्ट कीजिए। कहते हैं जो इनके सबसे प्रमुख, हजारों सालों बाद जो इनके सबसे प्रमुख शिष्य बने वो है लाहिड़ी महाशय। अब लाहिड़ी महाशय का जो टाइम पीरियड था वो 1826 में इनका जन्म हुआ और जो इनकी डेथ है वो कहते हैं 1895 में हुई। अब लाहिड़ी महाशय का MahavtaarBabaji से क्या कनेक्शन था, पहले तो हमें ये जानना होगा। तो इसके बारे में पहले हमें किनके बारे में जानना होगा कि लाहिड़ी महाशय कौन थे, ये आप बहुत ध्यान से सुनिएगा। देखिए इनका रियल नेम था श्यामा चरण लाहिड़ी, ठीक है, और इनका जो जन्म था ये आ, कंपनी राज ब्रिटिश बंगाल में उधर हुआ था। और ये इनके पिता से, जो इनकी सेकंड वाइफ थी, उनके पहले बेटे थे। अब ये क्या हुआ कि समय बीता, इनके पिता पूरी फैमिली को लेके काशी आ गए और काशी में आके वो सेटल हो गए। और काशी में जैसे ही सेटल हुए तो वहां पे एक कॉलोनी होती थी, दैट वाज द टोला भवन। टोला भवन बंगालियों की कॉलोनी थी, तो वहां पे जाके ये सेटल हो गए और वहां पे कुछ नेबर्स वगैरह थे, इनके दोस्त बने, इनकी अंडरस्टैंडिंग हुई इनके परिवार की और अच्छे खासे ही वहां पे रहने लगे। अब लाहिड़ी जी बड़े हो रहे हैं, उनको शिक्षा की आवश्यकता है, शिक्षा उन्होंने ग्रहण करनी शुरू करी, पढ़ने में काफ़ी ब्राइट थे, आगे बढ़ने लगे, बट ब्रिटिश कंट्रोल था इंडिया में, आप सब जानते हैं। अब इसके बाद काफ़ी अर्ली एज में इनकी शादी करवा दी गई। एक इनके पड़ोस में ही रहते थे देव नारायण सान्याल, जो आ, हम कह सकते हैं कि आ, इनके बिल्कुल नेबर थे और इनके पिता की उनसे काफ़ी अच्छी बातचीत थी। तो वहाँ पे उनकी बेटी थी, उनके साथ इनकी शादी हुई और इनके दो बेटे और दो बेटियां भी हुई।
बट अभी लाहिड़ी जी एनलाइटन नहीं हुए हैं, हमें आगे समझना होगा। लाहिड़ी जी का आगे क्या हुआ कि वो पढ़े, अच्छा पढ़े लिखे और वो एक अकाउंटेंट लग गए। अब अकाउंटेंट के लिए उन्हें अपॉइंट कर दिया गया इनटू द बंगाल, दोबारा वहीं पे चले गए। अब ये अलग-अलग जगह पे इनको पोस्टिंग मिलती रहती थी। अब उसके बाद वो आगे रानीखेत, क्योंकि पहले ना उत्तर प्रदेश था प्रॉपरली, फिर ये उत्तराखंड तो अभी बने हैं, और रानीखेत पड़ता है कुछ नैनीताल के पास। तो नैनीताल के पास रानीखेत में एज अ अकाउंटेंट ये अपॉइंट हो गए भाई, ठीक है। चलो अब वहां पे जैसे ही अकाउंटेंट ये अपॉइंट हुए तो उसके बाद वहां पे ये अकेले रहते थे क्योंकि परिवार तो काशी में था। तो अब वहां पे ये द्रोणागिरी माउंटेन रेंज है, तो वहां पे वहां पे एक और बहुत अच्छी जगह है बाबा नीम करोली, मैंने उनके ऊपर एक वीडियो बनाया, आप जरूर देखिएगा। तो वहां पे ये घूमने चले जाते हैं, द्रोणागिरी पर्वतमाला है, वहां पे आसपास पेड़ों का, वनों का और पहाड़ों का बहुत शौक था इन्हें, तो कभी कहीं चले गए, कभी कहीं चले गए। तो एक बार ये घूमने गए हुए थे तो इनको एक आवाज सुनाई दी, इनका नाम कोई पुकार रहा है। तो इन्होंने कई बार इग्नोर किया, पर इन्हें एक बार इन्हें बहुत नजदीक से आगे किसी ने आवाज दी और इनसे बात करी, और वो कौन थे? वो MahavtaarBabaji थे। MahavtaarBabaji ने इनसे बात करी और इनको बताया कि इनकी ज़िंदगी क्या है, और इन्हें बोला कि उस गुफा में जाओ, वहाँ पे कमंडल होगा, कुछ चीज़ें हैं, धुना है, इसको सबको निकालो और यहाँ पे पूजा शुरू की जाए। और तब से लाहिड़ी महाशय MahavtaarBabaji के जो अनुयायी हो गए, डिसाइपल हो गए, उनके शिष्य हो गए। और कहते हैं कि जब MahavtaarBabaji इनसे मिले तो लाहिड़ी महाशय को विश्वास नहीं हो रहा था, तो धीरे से लाहिड़ी महाशय ने उनके गालों को सहलाया और तभी उनके अंदर एक एनर्जी, एक आप कहते हैं ऐसे पावर करंट दौड़ गया हो, ऐसे हुआ और वो एनलाइटन हुए। और इसके बाद जो लाहिड़ी महाशय, इन्होंने आगे लोगों को, आगे अपने शिष्यों को MahavtaarBabaji के बारे में बताया। इन्होंने गृहस्थ आश्रम से पूरा संन्यास ले लिया, अपना घर छोड़ दिया और उसके बाद ये लाइफ में आगे बढ़ गए। बेसिकली हम देख सकते हैं, जैसे इसमें क्रोनोलॉजिकली मैंने डिफाइन किया है, MahavtaarBabaji ने लाहिड़ी महाशय को दीक्षा दी थी। लाहिड़ी महाशय जी से ये श्री युक्तेश्वर जी पे, और युक्तेश्वर जी से जो आज के समय के सबसे फेमस हैं, इनकी बुक भी है Paramahansa Yogananda the autobiography of a yogi, मैंने वो भी बहुत अच्छे से पढ़ी है, उसमें से बहुत सारा कंटेंट लिया है, बहुत अच्छे से आपको उसके अंदर MahavtaarBabaji के बारे में समझ आएगा। तो आज तक परमहंस योगानंद जी तो यूएस भी गए हैं, वहां पे इन्होंने बड़े आइडियाज को प्रोपागेट किया, बहुत अच्छे से आप समझ पाएंगे। इंडिया में भी करोड़ों लोग इनको फॉलो करते हैं। ओके, तो यहाँ पे लाहिड़ी महाशय जी और हमने MahavtaarBabaji का रिलेशन देखा। आफ्टर दैट और कौन इन्हें फॉलो करता है? रजनीकांत जी। रजनीकांत जी आप जानते हैं कि वो बॉलीवुड के भी और साउथ इंडिया के एक बहुत रिस्पेक्टेबल और एक बहुत ऑनरेबल एक्टर हैं और उनका सोशल कंट्रीब्यूशन भी इंडिया में बहुत ज़्यादा है, तो वो इन्हें बहुत ज़्यादा मानते हैं। चलिए उनको हम जानते हैं कि कहते हैं कि रजनीकांत जी उत्तराखंड में अल्मोड़ा या फिर नैनीताल के पास जो आ, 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 बाबा जी की गुफा है वहां पे विजिट करते रहते हैं। वो बहुत बड़े भक्त हैं MahavtaarBabaji के, उनकी बुक्स भी पढ़ते हैं, ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी जैसे मैंने कि आपको बताया, और वो टाइम टू टाइम वहां पे विजिट्स करते हैं, वो फ्रीक्वेंटली वहां पे जाते रहते हैं। कहते हैं कि काफी इंडियन पॉलिटिशियंस भी बाबा जी की गुफा पर माथा टेकने जाते रहते हैं, तो ये काफी बड़ी बात है। ओके, देखिए हिमालय तो मैंने आपको बताया एक स्पिरिचुअल कंट्रोल सेंटर है इंडिया का। ओके, तो यही इंफॉर्मेशन आपसे मुझे शेयर करनी थी। ये बुक है द ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी, आपको ये मिल जाएगी, आप इसको जरूर पढ़िए। देखिए जो बुक पढ़ने का मजा है वो तो कोई सी और चीज में है ही नहीं। जैसे मैंने आपको बताया कि I only believe on the text book and the credible source, उसी से मैं आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके देता हूं। तो आप महा, लाहिड़ी महाशय जी के बारे में, युक्तेश्वर गिरी जी के बारे में, परमहंस योगानंद जी के बारे में, पूरा ये बुक में बहुत अच्छा बताया गया और one of the international best seller में है ये बुक, और अभी तो लोगों का क्रेज बढ़ता ही जा रहा है इसके लिए, शायद से हिंदी में भी आती है ये। ओके, तो आप इसको जरूर परचेज कीजिए, आप पढ़िए। I am very much thankful to all of you for listening to me. मैं आप सबको एक बार एक छोटी सी एडवाइस करूंगा इसके अंदर कि हो सके तो एक आप फोटो फ्रेम आप खरीदिए MahavtaarBabaji का और उनके भक्त हो जाइए और अपने घर में आप जरूर लगाइए। जो जो उसे लगाएंगे वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि उन्होंने ऑनलाइन बाबा जी का कोई, मेरा कोई इसमें इंटरेस्ट नहीं है, चाहे आप इंटरनेट से फोटो डाउनलोड करके खुद फ्रेम बनवा लीजिए या फिर आप डायरेक्ट फ्रेम ऑर्डर कर लीजिए, मेरा इसमें कोई वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है। बट मेरी आपसे एक सजेशन है, एक सलाह है, एक रिक्वेस्ट है आप सबसे कि हो सके तो MahavtaarBabaji का एक फ़ोटो जरूर लगाइए, अपनी कार में रखा कीजिए, आपको महसूस होगा कि हमेशा बाबा जी आपके साथ हैं। और मेरा भी आप सबको यही सपोर्ट है कि हर मुश्किल में शिवा और MahavtaarBabaji आपके साथ ही रहें। So I am very much thankful to all of you for listening to me. God bless you all.